आपका बहुत बहुत हार्दिक स्वागत Shri Beni Madhav Agnihotri inter college Thathiya Kannauj के YouTube channel maths plus motivation में। आज हम इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं कि किस तरह से 20 मई को जब ग्रीष्मकालीन अवकाश की घोषणा की गई, तब किस तरह से 20 मई को विद्यालय का समापन हुआ। आप देख सकते हैं ये जो ग्रुप फोटो है, हाथ में बच्चों के प्रशस्ति पत्र हैं, तो ये प्रशस्ति पत्र किस बात के लिए दिया गया, ये जानना बहुत ज़रूरी है। 18 मई 2024 को विद्यालय में पीटी वन अर्थात पीरियाडिक टेस्ट वन का आयोजन किया गया और इस टेस्ट में कई छात्र छात्राओं ने प्रत्येक क्लास के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले छात्र छात्राओं को विद्यालय की तरफ से सम्मानित किया गया। इस क्रम में कक्षा 12 की अभ्या और विनीता को सम्मानित किया गया। कक्षा 11 की कल्पना ने टॉप होने का गौरव हासिल किया। कक्षा 10 बी ज्ञानेश शुक्ला ने, कक्षा 10 ए हिमांशु और अमित ने, कक्षा 9 बी में मुस्कान ने, कक्षा 9 ए दीपाक्षी, कक्षा 8 आयुष ने, कक्षा 7 आस्था ने और कक्षा 6 में कोमल और अभय ने शानदार प्रदर्शन किया। विद्यालय में सर्वाधिक, अपने क्लास में सर्वाधिक अंक प्राप्त कर यहाँ इन छात्र छात्राओं को कक्षा अध्यापकों की तरफ से, प्रधानाचार्य की तरफ से प्रशस्ति पत्र प्रदान किया गया। इस तरह से 20 मई 2024 को शानदार समापन हम कह सकते हैं और इसके बाद एक लंबी छुट्टी 40 दिन की ग्रीष्मकालीन अवकाश की घोषणा की गई। आप देख सकते हैं किस तरह से कक्षा अध्यापकों ने अपने अपने बच्चों को, जिन्होंने बेहतर प्रदर्शन किया, उन्होंने सम्मानित किया इन छात्र छात्राओं को बेहतर तरीके से। और निश्चित रूप से ये जो सम्मान है बच्चों को ललक पैदा करता है। जब पीटी टू का टेस्ट होगा, नेक्स्ट टेस्ट होगा, तो उसमें शानदार प्रदर्शन करने की इन बच्चों को प्रेरणा मिलती है। अन्य बच्चे भी शानदार प्रदर्शन करें। और इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर छात्र छात्राएं जो छः सात आठ जूनियर सेक्शन में पढ़ते हैं उनको भोजन दिया जा रहा है।
देख सकते हैं।
और नियमित इस तरह से विद्यालय में अनुशासन और पढ़ाई के साथ साथ बच्चों में motivation पैदा हो, इस हेतु विशेष प्रयास लगातार किए जाते रहते हैं।
तो स्वादिष्ट भोजन इन्हें।
इसके बाद छात्र छात्राओं की तरफ से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये गड्ढे खोद रहे हैं इस बात के लिए कि जैसे ही जुलाई में बारिश शुरू होगी यहाँ पर वृक्षारोपण किया जाएगा, पौधरोपण किया जाएगा और निश्चित रूप से विद्यालय ग्राउंड हरा भरा करने की ये प्रयास है छात्र छात्राओं का और उसी उद्देश्य से यहाँ पर उन छात्र छात्राओं के द्वारा वृक्षारोपण हेतु तैयारी की गई। इस तरह से 20 मई शानदार तरीके से संपन्न हुआ।